कठिन समय ज़्यादा देर तक नहीं रहता, लेकिन कठिन यानी कि संघर्षशील व्यक्ति ये हमेशा रहते हैं। इसलिए जीवन की कठिनाइयों का आपको डट कर सामना करना चाहिए। जो कुछ भी अच्छा और बुरा चल रहा है वो एक दिन बीत जरूर जाता है, इसलिए समय का पूरा सदुपयोग करें। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Study with Gyan Prakash में। तारीख है आज की 2 मई। आइए शुरू करते हैं आज के दैनिक रोजगार समाचार। सबसे पहले बात करेंगे यहाँ पर असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती के बारे में। असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए कुल 2003 पद निर्धारित किए गए थे और इन 2003 पदों पर आवेदन की जो लास्ट डेट है वो 12 अप्रैल को बीत चुकी है। 12 अप्रैल को रात में ग्यारह बजकर उनसठ मिनट तक यानी कि रात 12 बजे तक फीस जमा करने का प्रावधान था, लेकिन यहाँ पर अ, शाम 6 बजे ही शुल्क जमा होना जो था वो बंद हो गया था। 12 अप्रैल से पहले भी तकनीकी समस्या बनी हुई थी और शुल्क जमा होने में परेशानी हो रही थी। इसके अलावा कुछ आवेदकों का रजिस्ट्रेशन हुआ, फीस भी जमा हुआ, लेकिन उनका जो ड्यू नंबर था वो नहीं डाल पाए और फाइनल फॉर्म जमा नहीं हो पाया। अभ्यर्थियों का कहना है कि आयोग का सॉफ्टवेयर शुरू से ही ठीक से काम नहीं कर रहा था। कई अभ्यर्थियों का आवेदन पत्र और फीस एक माह पहले ही सफलतापूर्वक जमा हो जाने के बावजूद उनके पास कोई कंफर्मेशन की मेल नहीं आई, तो उन्हें अभी भी संदेह है कि वो परीक्षा में शामिल हो पाएंगे या नहीं हो पाएंगे। फिलहाल प्रदेश के अशासकीय महाविद्यालयों में असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती के लिए ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया पूरी हो चुकी है, लेकिन बड़ी संख्या में अभ्यर्थी विभिन्न कारणों से अपने ऑनलाइन आवेदन अंतिम रूप से सबमिट नहीं कर सके। ऐसे में अभ्यर्थी पाँच साल बाद होने जा रही असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती में शामिल होने से वंचित रह जाएंगे। अभ्यर्थियों ने उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग के अध्यक्ष को पत्र लिखकर मांग ये की है कि उन्हें आवेदन के लिए अतिरिक्त अवसर प्रदान किया जाए, ताकि जो लोग अपना फॉर्म सही से कंप्लीट नहीं कर सके हैं वो इसको कंप्लीट कर सकें। और इसी के साथ एक खबर और भी है, और खबर ये है कि टीजीटी और पीजीटी में आवेदन की जो लास्ट डेट है वो फिर से 10 दिन बढ़ा दी गई है। अब जो आवेदन की अंतिम तिथि होगी वो 10 मई तक बढ़ा दी गई है। तो उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड ने प्रदेश के सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालयों के लिए टीजीटी और प्रवक्ता पदों के लिए आवेदन की तिथि तीसरी बार आगे बढ़ाई है। पंजीकरण की जो नई डेट है वो है 10 मई। ऑनलाइन शुल्क जमा करने की लास्ट डेट 12 मई और आवेदन सबमिट करने की लास्ट डेट 15 मई तक बढ़ाई गई है। चयन बोर्ड ने यह कहा है कि 15 मई के बाद ऑनलाइन आवेदन सबमिट करने की तिथि में कोई बदलाव नहीं होगा। और चयन बोर्ड ने यह भी स्पष्ट किया कि एनआईसी के पोर्टल के सही तरीके से काम नहीं करने के चलते ऑनलाइन आवेदन के लिए पंजीकरण की डेट 10 दिन आगे बढ़ाई गई है। इससे पहले चयन बोर्ड ने 8 अप्रैल को पंजीकरण की डेट 11 अप्रैल को बढ़ाकर 21 अप्रैल की थी। उसके बाद 21 अप्रैल से बढ़ाकर 5 मई कर दी गई थी। आवेदन की तिथि बढ़ाए जाने के बाद भी परेशानी दूर नहीं होने के कारण तीसरी बार आवेदन की डेट जो है ये बढ़ाई गई है। तो चलिए अच्छी बात है, अब थोड़ा सा तो राहत तो मिलेगी अभ्यर्थियों को भी कि वो अपना जो आवेदन है उसे तय समय में कर पाएंगे। दोस्तों बात करते हैं सीबीएसई के बारे में। तो सीबीएसई दसवीं के नतीजे 20 जून तक आने की यहाँ पर संभावना है। यहाँ पर बोर्ड के परीक्षा नियंत्रक संयम भारद्वाज ने बताया है कि रद्द परीक्षाओं के लिए मूल्यांकन नीति का ऐलान कर दिया गया है और बोर्ड के मुताबिक स्कूलों को 5 मई तक 8 सदस्यीय परिणाम समिति गठित करना होगा। स्कूल स्तर पर अंकों का जो वितरण और ज़रूरी दस्तावेज का निर्धारण 10 मई तक पूरा कर लिया जाएगा। पूरे साल ज़्यादा टेस्ट परीक्षाओं में शामिल नहीं होने वाले छात्रों के लिए स्कूल ऑनलाइन या टेलीफोन के जरिए 15 मई तक मूल्यांकन परीक्षा आयोजित करेगा। इसके नतीजे 25 मई तक तैयार करने होंगे। स्कूलों को सभी छात्रों के नतीजे सीबीएसई के पास 11 जून तक जमा करने हैं। 20 जून तक दसवीं के परिणाम जारी हो जाएंगे। और पीसीएस परीक्षा अभी टली नहीं है। देखिए, आप लोग अपनी तैयारी अच्छे से करते रहें और जो भी लॉकडाउन का समय आपको मिल रहा है, जो भी इसमें फुर्सत का समय आपको मिल रहा है, उसे फुर्सत में ना बिताएं, इसका सदुपयोग करें, अपनी स्टडी लगातार करते रहें, क्योंकि सबसे इम्पोर्टेंट तो यही है कि आप एक बेहतर तैयारी करते रहें ताकि लॉकडाउन के बाद स्थिति जैसी सामान्य हो, कम से कम आपके पास एक जॉब हो। हालांकि कोविड महामारी के मद्देनज़र 13 जून को प्रस्तावित पीसीएस 2021 की प्रारंभिक परीक्षा स्थगित की जाए, इसको लेकर अब एनएसयूआई पूर्वी यूपी के अध्यक्ष अखिलेश यादव ने उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष को पत्र लिखकर मांग किया है। और इसमें अखिलेश ने कहा है कि लोग रेमडेसिविर इंजेक्शन, ऑक्सीजन की कमी से अपने प्राण त्याग रहे हैं, तो सुरक्षा के बिना किसी पुख्ता इंतजाम के प्रदेश की सबसे बड़ी परीक्षा कराने की तैयारी हो रही है। यह प्रतियोगी छात्रों को मौत के मुंह में धकेलने जैसा होगा और परीक्षा वास्तव में स्थगित होनी चाहिए। देरी से और संशोधित आयकर रिटर्न 31 मई तक करें दाखिल। तो सरकार ने कोरोना महामारी के कारण पैदा हुई विपरीत हालात को देखते हुए जो टैक्स पेयर्स हैं उनको बड़ी राहत दी है और यहाँ पर आयकर रिटर्न और देरी से रिटर्न भरने की समय सीमा 31 मई तक बढ़ा दी गई है। पहले इसकी इसकी जो सीमा थी वो 31 मार्च थी। आयकर कानून की धारा एक सौ अड़तालीस के तहत नोटिस के जवाब में आयकर रिटर्न 31 मई तक दायर किया जा सकेगा और सीबीडीटी के साथ ही आयुक्त के समक्ष अपील करने की तिथि भी बढ़ाकर 31 मई कर दी गई है।
फिलहाल फ्रेंड्स, अब चलते चलते आपको बताते हैं एक बड़ी खबर। ये खबर आ रही है यूएस से और आप ये जो तस्वीर देख रहे हैं ये हैं अमेरिका के शीर्ष महामारी विशेषज्ञ एंथनी फाउची, जिन्होंने भारत में कोरोना रोकने के लिए उठाए जा सकने वाले तत्काल कदम के तौर पर भारत में कुछ सप्ताह का लॉकडाउन लागू करने की सलाह दी है। फाउची ने एक साक्षात्कार में कहा कि ऑक्सीजन, दवाओं और पीपीई किट की उपलब्धता बढ़ाना दूसरी महत्वपूर्ण आवश्यकता है। संकट की भयावहता के मद्देनज़र भारत को एक संकट समूह बनाना चाहिए जो बैठकें करें और चीज़ों को संगठित करना शुरू करें। यह बात समझने की आवश्यकता है कि जीत की घोषणा संभवतः जल्दी कर दी गई है। और ये भी है, फाउची ने कहा है कि कोरोना से निपटने में टीकाकरण अहम है। एक दशमलव चार अरब की आबादी वाले भारत ने अपनी जनसंख्या के केवल दो प्रतिशत लोगों का पूर्ण टीकाकरण किया है। तो अभी लंबी दूरी तय करना है, आपको आपूर्ति हासिल करनी होगी, टीका निर्माण की क्षमताओं को बढ़ाना होगा। तो फिलहाल लॉकडाउन वास्तव में इस चेन को तोड़ने का एक बहुत ही ज़रूरी साधन है और लॉकडाउन सख्ती से लागू होना चाहिए। ठीक है, ऐसा नहीं कि बस लॉकडाउन नाम मात्र का हो, नहीं, लॉकडाउन अगर हो तो पूरी सख्ती के साथ हो। अगर ये चेन टूट गई तो सब कुछ फिर ठीक हो जाएगा। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही, शीघ्र मिलेंगे एक नए वीडियो में। आगे दीजिए, नमस्कार। और देखिए, आप लोगों ने अगर करंट अफेयर का वीडियो वॉच नहीं किया है तो ज़रूर वॉच कर लिया करें, ये आपकी बेहतरी के लिए ही है। और आज से आपको स्टडी जीके का एक प्रैक्टिस सेट उपलब्ध रहेगा और ये प्रैक्टिस सेट आपको जो है दोपहर में दो बजे तक अवेलेबल करवाने की कोशिश रहेगी। पूरी जानकारी के लिए आप हमारे Telegram channel study with Gyan Prakash से आकर जुड़ जाएं और आपको जो है वहाँ पर हर चीज़ बिल्कुल समय से शेयर कर दी जाएगी। तो शीघ्र मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, पढ़ते रहिए, घर पे रहिए। Thank you for watching study with Gyan Prakash.